नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, शिक्षा विभाग की तरफ से यह प्रेस विज्ञप्ति 28 नवंबर 2023 को जारी किया गया था, जिसमें अवकाश को लेकर के महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो हम सभी के लिए शेयर किया गया था। आप सभी को याद दिलाना चाहूँगा, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि वर्ष 2024 के लिए तय सरकारी अवकाशों को देखकर ही विद्यालयों में भी सभी अवकाश तय किए गए हैं। यहाँ पर जो कैलेंडर है उसका हिसाब किताब आप सभी जानते हैं। 60 दिन छुट्टी होनी चाहिए और 60 दिन का यदि आपको छुट्टी लेना है तो पहले जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने जिला के अनुसार तय करते थे, लेकिन इस बार राज्य सरकार ने अपनी ओर से ही तय कर दिया था कि किस किस दिन अवकाश घोषित किया जाएगा। पिछले वर्षों की तरह इस वर्ष भी कुल छुट्टियों यानी कि 60 दिन में कोई बदलाव नहीं किया गया। 60 दिन की छुट्टी का मतलब यह हुआ कि विद्यालय नहीं खुलेगी, विद्यालय बंद तो बंद, चाहे वो छात्र हो चाहे वो शिक्षक हो। यहाँ पर यह स्पष्ट किया गया था कि महापुरुषों की जयंतियों में विद्यालयों में छुट्टी नहीं दी गई है। यह स्पष्ट किया जाता है कि पिछले वर्षों में भी महापुरुषों की जयंतियों के दौरान विद्यालय खुलते रहे हैं और जयंतियां धूमधाम से मनाई गई है। उदाहरणार्थ गांधी जयंती परंपरागत रूप से पिछले कई वर्षों में भी विद्यालयों में मनाई जाती रही है। तीसरा पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण है, जहां तक अन्य जयंतियां हैं। जहां तक अन्य जयंतियां यथा सम्राट अशोक जयंती, महावीर जयंती, वीर कुंवर सिंह जयंती इत्यादि का प्रश्न है, तो वे सभी जयंतियां इस वर्ष ग्रीष्म अवकाश के दौरान पड़ रही है, अतः उन्हें अलग से नहीं इंगित किया गया है। यह स्पष्ट किया जाता है कि इन जयंतियों में विद्यालय बंद रहेंगे, तो कल और परसों की छुट्टी होनी चाहिए। और कई जगह से मैसेज वायरल हो रही है कि कल और परसों जो है विद्यालय पूर्ण रूपेण बंद छात्र और शिक्षक के लिए। आपके जिला में क्या होगा ये तो जिला शिक्षा पदाधिकारी ही बताएंगे, पर सरकारी कैलेंडर के हिसाब से, सरकारी छुट्टी के हिसाब से, शिक्षा विभाग के हिसाब से कल और परसों विद्यालय पूर्णतः बंद रहेगा, क्योंकि इसमें स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि भाई ग्रीष्म अवकाश में ये जयंतियां पड़ रही हैं, इसलिए इस जयंती के दिन छुट्टी। ग्रीष्म अवकाश के समय में जो बदलाव किया गया है वह आगामी लोकसभा चुनाव 2024 को देखते हुए किया गया है। कौन से ग्रीष्म अवकाश, किस प्रकार के ग्रीष्म अवकाश?
आठ बजे विद्यालय पहुंचना है, दस बजे तक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है और घर आना है, तो इसको छुट्टी कहा जाएगा क्या? कौन सी भाषा में इसको छुट्टी कहा जाता है या ग्रीष्म अवकाश कहा जाता है, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। और मैं उम्मीद करूंगा कि ये भाषा बिहार सरकार या शिक्षा विभाग या पदाधिकारी महोदय जरूर बताएं कि छुट्टी का भाषा क्या होता है या छुट्टी का परिभाषा क्या होता है, क्योंकि छुट्टी के दिन भी हम यदि विद्यालय जा रहे हैं तो इसको छुट्टी थोड़ी कहा जाएगा। सिर्फ मैं ही नहीं, छः लाख शिक्षक। तो साथियों, कल और परसों विद्यालय बंद रहने की यहाँ पर बात कही गई है। आगे जिला शिक्षा पदाधिकारी क्या तय करते हैं, शिक्षा विभाग क्या तय करती है, ये तो मैं नहीं बता सकता, पर यह शिक्षा विभाग का प्रेस विज्ञप्ति है अट्ठाईस नवंबर 2023 का। आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। पल पल के अपडेट आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथियों।